हेलो एवरीवन, आज है 25 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, जिसको हम BHEL के नाम से भी जानते हैं। 68 रुपीस का शेयर है। मार्केट पिछले कुछ दिनों से भैया बहुत ही गंदे तरीके से टूट रहा है। BHEL के शेयर में गिरावट है, लेकिन उतनी बड़ी गिरावट नहीं है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि 68 रुपीस के इस शेयर में मौका है या धोखा है। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो BHEL 68 रुपीज़ का शेयर है और अगेन सरकारी कंपनी है, तो भैया सरकार के ऊपर बहुत कुछ चीज़ें डिपेंड करती है। सरकार जब चाहे तब इसको उठा लेती है, जब चाहे तब इसको नीचे की चीज की तरफ गिरा देती है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो 56 रुपीज़ से जो रफ्तार पकड़ी 76 तक पहुंचा, लेकिन बाद में एक करेक्शन देखने को मिला हमें यहाँ पर, और उससे कोई हैरानी की बात नहीं, ये करेक्शन आना ही था, क्योंकि मैंने इससे पहले भी कहा था कि ये वो कंपनी है जो 76 77 रुपीज़ के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेकर बैठा हुआ है। इससे पहले भी जब शेयर 77 रुपीज़ के आसपास पहुंचा था, जैसे कि आप देख सकते हैं, इससे पहले जब 77 रुपीज़ के आसपास शेयर था तब दोबारा ये टूटा था, दोबारा तेजी आई थी, दोबारा ये टूट रहा है, दोबारा 77 रुपीज़, 75 रुपीज़ से ही दोबारा यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल रही है और एक बड़ा रेजिस्टेंस है। इससे पहले भी अगर हम देखें तो वही लेवल से भैया यहाँ पर गिरावट देखने को मिलती थी। देखिए पहले बड़ी शानदार रैली बनी, ठीक है, लेकिन जैसे ही इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स आते हैं तब ये टूट जाते हैं, क्योंकि नतीजे अच्छे नहीं आते, करोड़ों का नुकसान कंपनी दिखाती है, लेकिन दोबारा रफ्तार पकड़ना शुरू करता है शेयर। कोई ना कोई ऐसी चीज़ें सामने आ जाती है कि अच्छा make in India, made in India में ये चीज़ें हो सकती है, सरकार ये चीज़ कर रही है, सरकार ये चीज़ कर सकती है, और शेयर दौड़ जाता है, बड़ी रफ्तार पकड़ लेता है। दोबारा जब क्वार्टरली रिजल्ट्स आते हैं बड़ा नुकसान दिखाता है, टूट के नीचे की तरफ टूट जाता है। तो ये चीज़ें देखने को मिली है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड में। हर बार इसके नतीजे आए हैं, हर बार इन्होंने लॉस दिखाया है और हर बार ये शेयर टूटा है। पिछले डेढ़ साल में तो यही चीज़ें देखने को मिल रही है। यहाँ पर अगर हम देखने की कोशिश करें BHEL को लेकर तो वॉल्यूम ट्रेड डेफिनेटली ज़्यादा है, तकरीबन चार करोड़ साढ़े चार करोड़ के आसपास का इसका वॉल्यूम ट्रेड है, उससे भी ज़्यादा का देखने को मिला है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो जो लेटेस्ट पैटर्न सामने आया है उसके अकॉर्डिंग एफ I को छोड़कर सबने खरीदारी करी है और अच्छी क्वांटिटी में खरीदारी करी है। 63.17% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 4.31% एफ I के पास है, 1.73 म्यूचुअल फंड जो पहले 1.21% थी। इंश्योरेंस कंपनी के पास भी 10.88% की होल्डिंग है जो पहले 11.70% हुआ करती थी। मतलब अच्छी क्वांटिटी में बड़े फंड हाउसेस के द्वारा खरीदारी की गई है। डिविडेंड तो 2019 में आखिरी बार पे किया था, उसके बाद कोई डिविडेंड इस कंपनी ने पे नहीं किया है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स में अगर देखें तो 11% लोग बेचने की बात कर रहे हैं और 86% लोग यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि रेवेन्यू इनके लगातार टूट ही रहे, लेकिन जो दिक्कत इनकी सबसे ज़्यादा है वो है प्रॉफिट्स।
पिछले दो सालों में इनको भारी नुकसान सहना पड़ा है। इससे पहले अच्छी तरीके से प्रॉफिट में इजाफा था, प्रॉफिट बढ़ रहा था, लेकिन 2020 में 1500 करोड़ का लॉस हुआ और 2021 के फाइनेंशियल ईयर में 2745 करोड़ के आसपास का लॉस हुआ, जो कि बड़ा लॉस माना जाता है। और इसी वजह से जब भी इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं, शेयर आपको 20 से 25% तक की गिरावट दिखाता हुआ नजर आया है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स खरीदारी का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, ये कहना है भाई साहब टिकर टैप का, मेरा नहीं, पहली चीज। दूसरी बात ये कि कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, जो कि एक अच्छी बात है यहाँ पर। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि कोई भी एनालिस्ट खरीदने की सलाह अभी नहीं दे रहा है यहाँ पर। शेयर होल्डिंग्स में अगर हम देखें तो हाँ, अच्छी क्वांटिटी में खरीदारी हुई है म्यूचुअल फंड्स के द्वारा, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन में भी देखें तो खरीदारी हुई है वहाँ पर भी। एफ आई ने हल्के से बिकवाली करी और रिटेल पोर्शन अभी भी तकरीबन 15% की होल्डिंग के साथ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जो पहले अगर देखा जाए तो पहले भी उतना ही था, आज भी उतना ही है, कोई ज़्यादा बड़ा चेंजेस नहीं हुआ। ऐसा नहीं है कि भैया बड़े फंड हाउसेज ने बेचा और रिटेल और रिटेल वालों ने यहाँ पर खरीद लिया, ऐसा नहीं है, बल्कि बड़े फंड हाउसेज ने ही खरीदा हुआ है और उन्हीं में ही खरीदारी और बिकवाली देखने को मिली है। देखिए, मैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स को लेकर अगर मैं बात करूं तो देखिए इसके चार्ट पैटर्न को आप समझने की कोशिश करिए कि एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस भैया 75 के आसपास बैठा हुआ है, जब भी गया है टूटा है, ये जब भी गया है टूटा है। इससे पहले भी अगर हम देखें 2019 की भी मैं बात मैं अगर बात करूं तो तब भी इसी लेवल से भैया गिरावट देखने को मिलती थी हमें यहाँ पर। तो एटलीस्ट इस लेवल पर तो बाइंग की कोशिश नहीं करनी चाहिए। जो सपोर्ट की मैं बात कर रहा हूं तो जो इनिशियल सपोर्ट है वो तकरीबन पचास रुपए के आसपास देखने को मिल रहा है यहाँ पर, तो वहां पर खरीदारी के मौके हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि शेयर पचास रुपए तक जा सकता है, जा भी सकता है अगर इनके Q2 के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए। क्योंकि जब पहले गिरावट आई थी, जब सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के ऊपर शेयर था, तब इनके Q1 के, के, के इनके रिजल्ट्स आए थे और लॉस हुआ था बड़ा, और यही वजह थी कि सेवेंटी सिक्स रुपीज़ से शेयर पचास रुपए तक टूट गया, 51 तक टूट गया था ये। लेकिन दोबारा हमें तेज़ी देखने को मिली क्योंकि देखो एक चीज़ यहाँ पर कॉमन होगी, रिजल्ट्स आएंगे, खराब नतीजे आए, टूट जाएगा ये 20-25% तक टूटेगा, फिर नीचे के लिए, के लिए से दोबारा खरीदारी आएगी, दोबारा भागेगा, दोबारा रिजल्ट आएंगे, दोबारा टूटेगा ये। तो अगेन सबसे पहली चीज़ ये है कि भैया जब भी इसके रिजल्ट्स आने वाले हो, पहली चीज़ थोड़ा सा कॉशियस हो जाइए, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि भैया हर बार कंपनी लॉस ही करेगी, ना भी करे, अच्छे रिजल्ट्स भी आ जाए, लेकिन अभी तक तो ऐसा लग नहीं रहा है। और पहली चीज़ यहाँ पर देखो, कंपनी डूबने वाली तो नहीं, अच्छी कंपनी है। और देखो इसका प्राइवेटाइजेशन की भी कोशिश शायद हो सकती है, आज नहीं तो कुछ सालों बाद। सरकार भैया कोशिश में है, फिराक में है अच्छी कंपनियों को प्राइवेटाइज करने के लिए। और दूसरी मोनेटाइजेशन की जो बातचीत हो रही है उसमें BHEL के पास भी कई सारे असेट्स हैं जिसको आने वाले समय में मोनेटाइज किया जाएगा और डेफिनेटली एक बड़ा रेवेन्यू उससे भी इनके लिए निकल कर आ सकता है।
Overall Bharat heavy electricals limited, देखो एक चीज़ है, अगर आपको make in India, made in India theme पर भरोसा है तो BHEL डेफिनेटली एक अच्छी कंपनी साबित हो सकती है। लेकिन देखो ये एक ऐसी चीज़ है जिसको इम्प्लीमेंट होने में, जिसको करने में अभी भी सालों साल का वक्त निकल जाएगा, ठीक है। और देखिए सरकार के अंडर में है ये कंपनी, जाहिर सी बात है अच्छे खासे प्रोजेक्ट इस कंपनी के पास है, बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट है इस कंपनी के पास, जो फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट आप कह सकते हो, वो भी ये कंपनी मैनेज कर रही है। लेकिन जैसे कि हमने देखा कि भैया सरकारी कंपनी है फिर भी पैसा नहीं कमा पा रही है, बहुत ही कम सरकारी कंपनियां होती है जो पैसा बना पाती है और BHEL उन्हीं में से एक है जो पैसा नहीं बना पा रही है। तो मैं यही कहूँगा अभी के लिए कि देखो अभी एटलीस्ट जब ये शेयर 75 पर एक बड़ा रेजिस्टेंस बैठा हुआ है और Q2 के रिजल्ट्स भी आने वाले, हालांकि डेट सामने नहीं आई कि कब आएंगे, लेकिन Q2 के रिजल्ट भी बहुत जल्दी आने वाले तो है और मार्केट अभी ऑलरेडी प्रेशर में देखने को मिल रहा है, तो अभी तो हाथ नहीं डालना चाहिए, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी खराब है, नज़र इसके ऊपर ज़रूर होनी चाहिए आपकी, और एक बार नतीजे आ जाए उसके बाद आपको यहाँ पर कोई गेम खेलना चाहिए। अभी के लिए वेट एंड वॉच, लेकिन कंपनी को भूल मत जाना, अच्छे मौके नतीजे के बाद ज़रूर देखने को मिलेंगे। रिजल्ट्स अगर ख़राब आते हैं, दोबारा टूटेगा, तो याद रखें नीचे के लेवल पर अच्छी खासी क्वांटिटी खरीदने का आपके पास मौका होगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स यानी कि BHEL के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखा कर बता सकते हैं। Thank you.